हम लोग माले गाउं शहर के अंदर एक नसा मुफ्त केम पो मेडिकल तिब नभी के तर्ज उपर यहाँ पर माले गाउं में रख रहे हैं जैसा कि हिंदुस्तान के माया नाज हकीम सूपी अब्दिलमतीन साहब जो है हाली में छटी सरीफ के दिन अजमेर मुकदसा में इनको खान का है वहां से इनको एवाड दिया गया है कि जो दवाएं वगयरा जो यह तकसीम करते हैं तो उसका रिजट अजमेर मुकदसा में भी बहुत अच्छा आया है तो वहां के खादमीन की तरफ से इनको एवाड से नमाजा गया अससलाम आलेकुम रह्मतुलादी को बर्काद मेरे गरीब नमाज का बड़ा करम है और मख्वूम एश्रफ सम्दारी रदियल्लाह टाला का भी बड़ा करम है कि उन्हों ने हम को तिब नम्वी सल्दालाह अलेकुम की अद्वियात पर उबुरत फासिल कराई यानि ये बज़ुकों का करम है कि अल्लाह टबारु टाला उन अद्वियात में हमारे हाद से शिफाता पर्मादा और मैं आप के तमाम चैनल से एक मैसिज देना चाहता हूँ कि हम तिब नम्वी सल्दालाह अलेकुम की अद्वियात को जाने हम तिब नम्वी सल्दालाह अलेकुम की अद्वियात क्या है इसके फवायत क्या है आखिर इन से कितनी बीमारिया दूर होती है कौन कौन से मर्श दूर होते है हम इसको जाते ह्जा यानि मिसाल के तो अम आज का माहूल ऐसा केरा जा रहा है माहूल ऐसा बनाए जा रहा है कि couples नौभी को यह अगर को यह मालूम है कि अगर जिसमानी बीमारियों के तालुख से अगर अवाम को पता चल जाए कि कौन सी अच्छी चीज़ है और कौन सी बहतर चीज़ है तो लोग उस मख़ब को मानने वाले बज़ रहे इसलिए तिब्रभी अल्याओं के फैजान से शिफा से हम सब को दूर रखा ले जाए निसाथ के तोर पर, मीरे आपा और स guarant cane वंचे इशार ले श लेकंद के इशार कर्मा कि मोद के इलावा, इस तिब्रभी के दौर रखा लेए यानि कुछ दौराईह हैं जिसके मतार्णक फर्माया है, कि मोद के रहा इसमें शिफाय है तो मेरे महसिन आज जो दौर चड़ रहा है आज लोग परिशान नजर आ रहे हैं नशे के हालत हर घर बर्बाद हो रहा है नौजवान नस्रह हमारी नशे की आदस से बर्बाद हो रही है घर फूट जा रहे हैं उनकी जिन्दगी और आकिलत बर्बाद हो रही है और जब वो नशा करना शुरू कर देते हैं वो नशा आवर अपने पे हावी हो जाते है तो अल्लाओ वह पर माशेरे का हाल आपने देखा कैसा हो जाता है तो हमारे मुसिल फूर्ब आले नभी अव्लादि अली फूर्ब सेयत पावर अली रज़्वी गादरी ने ये कहां कि हकीम साथ एक ऐसी दवा तिब नभी स.अग्याओं से बनाई जाए जिससे लोग जो हर पिस्म का नशा कर रहे है वो नशेश से दूर हो जाए क्योंकि हमें दुस्री अद्वियाद पर तो यकीन है लोग ये समझते हैं कि उससे फायदा होगा लेकिन नहीं आज अर्मदल्ल्ला लेकिन दिब नभी स.अग्याद की जो अद्वियाद से नवा तियार की गई है अर्हम्दल्ल्ला हमको वो यकीन है और खुद हमने वो अवाग पर वो कुछ मरीज़ों पर हमने आजमाया और अल्ला ने उन्हें मुकंबल शिदा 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 आज यहां पर इंशालला यहां एलाद करते हैं कि आठ तारीक बरोजे जुमा इंशालला यह तिब रभी स.अग्याद से जो दवाब बनाएगी है नशा मुक्त तो वो इंशालला अजजद अजदा फाउंडिशन के जरीए से ये प्री में दी जाएगी तो आप तमाम से से खुजारिश है कि इस दावत जाधा से जादा आख करें और जो अपने महलों में अपने पर प्ती में अपने घरों में जो बच्छे नशा करते हैं उनके लिए यहां से पार्म हासिर करें और इंशालला आ प्लार ओस्वाजद कि इन दौाह से इन दौा से सब को ऋनी मेडिया के जरीए दो तीन रोज के अंदर हम लोग और आप लोगों के जरीए हम लोग इलान कर दें यह जरूरी था इसको पहले ही तैय करना चाहिए था अधर दिबिन अभी समद्वार लिस्वलम के जरीए से किसे सवाल कुछ ना है तो कर सकते नशा कौन-कौन से तरीके के नशे का इलाज होगा हर पिसम का नशा चाहे वो सिक्रेड हो तंबाको हो या ड्रिंड हो और आपके शहर में एक कुता गुली बोलकर मशूर है मारे अहबाब ने बताया तो अलहाम दोलिल्ला यह तमाम नशे उस दवा से खत्म हो जाएं लेकिन उसका मुकमन फोर्स है तीन महीने तक फ्री में देगे नई तीन महीने के फ्री में रहेंगा एक हम बोटल दे रहें वो 600 امل की बोटल यह पंद्रह से बीस दिन की बोटल है फ्री दी जागा उसके रिजल्ट के बाद मतलब आपको देरे देरे वो चीज़े आपको रहेंगा कि बच्चा नशा छोड़ है आठ दिन में माशाला ये चीजे मैंसुस होंगी कि बच्चा नशेद से दूर हो रहा है उसका दिल और दमाग सुकुन में आ रहा है वो बेचेनी का शिकारता वो खतम हो चुका है कुछ अपराद अपने दर्द के बिना पर नशा करते हैं कोई टेंशन की बिना पर करता है क कोई सहबत की बिना पर करता है यानि गलत सहबत पर हमदल्ला उसमें ये कंटम हमें रखे के दिल और दिमाग मुतमाइन हो जाए और वो सोचने लगे कि मैं क्या सही कर रहा क्या गलत है कि दूने दिन में समझ प्राइगा कि आठ से पंदरा दिन में समझ प्राइगा ये ति